Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि कल से L N M U part two का यहाँ पे प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम स्टार्ट होने जा रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स LNMU ने नोटिस निकाला हुआ, चलिए हम इसको डिटेल में रीड कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ, एतद द्वारा सभी संबंधित व्यक्तियों को सूचित किया जाता है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनजर रखते हुए निम्नलिखित परीक्षाओं के प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए परीक्षार्थियों को निम्नलिखित कागजात अपने साथ लाना आवश्यक है, अन्यथा परीक्षा अन्यथा परीक्षार्थी परीक्षा से वंचित हो जाएंगे। तो फ्रेंड, जैसे कि आप सभी को पता है कि पहले एडमिट कार्ड लेके जाना पड़ता था, लेकिन इस बार कोविड नाइन्टीन के कारण आपका एडमिट कार्ड नहीं निकल पाया है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या सब डॉक्यूमेंट सब लेके जाना होगा। तो सबसे पहले नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है स्नातक द्वितीय खंड सत्र जो 2018 से 21। उसके बाद यहाँ पे ऑनर्स सब्सिडरी जनरल वोकेशनल लिखा हुआ है। विषयों की प्रायोगिक परीक्षा 2020 जो दिनांक 10 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक एवं स्नातक प्रथम खंड परीक्षा यहाँ पे ऑनर्स सब्सिडरी जनरल वोकेशनल परीक्षा 2020 जो दिनांक 15 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक अपने अपने महाविद्यालय प्रायोगिक परीक्षा केंद्र पर संचालित होगी। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि जो आपका प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा, जो आपका कॉलेज है वहीं पे होने वाला है। उसके बाद सेकंड नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है स्नातक द्वितीय खंड ऑनर्स सब्सिडरी जनरल वोकेशनल के छात्र छात्राओं को यह निर्देशित किया जाता है कि प्रायोगिक परीक्षा में उपस्थित होने के लिए उन्हें द्वितीय खंड परीक्षा 2020 के लिए ऑनलाइन के माध्यम से भरे गए परीक्षा प्रपत्र की प्राप्ति की प्रति एवं स्नातक प्रथम खंड के प्रवेश पत्र लाना अनिवार्य होगा। आपका क्रमांक वही होगा जो क्रमांक प्रथम खंड परीक्षा में आवंटित किया गया था। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपका रोल नंबर वही होगा जो आपका part 1 का था। और यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि आपको part 1 का एडमिट कार्ड का फोटोकॉपी लेके जाना है और साथ में फ्रेंड्स आप ओरिजिनल भी लेके चल जाइए, क्या पता वो भी मांग सकता है। और उसके बाद आपको part 2 का एग्जामिनेशन फॉर्म चाहिए, उसका आप फोटोकॉपी निकाल के। तो फ्रेंड्स आपको ये दोनों डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, part 1 का एडमिट कार्ड और part 2 का एग्जामिनेशन फॉर्म का फोटोकॉपी। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है स्नातक प्रथम खंड परीक्षा 2020 सत्र के सभी छात्र छात्राओं को निर्देशित किया जाता है कि प्रायोगिक परीक्षा में उपस्थित होने के लिए निम्नलिखित कागजात निश्चित रूप से अपने साथ लाना अनिवार्य होगा। तो सबसे पहले नंबर पे लिखा हुआ है नियमित छात्र छात्राओं को अपने साथ ऑनलाइन द्वारा भरे गए परीक्षा प्रपत्र के आलोक में प्राप्त हुए रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट की प्रति लाना आवश्यक है। परीक्षार्थी रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट में दिए गए एप्लीकेशन नंबर अपने अपने क्रमांक की जगह में लिखेंगे। तो आपको यहाँ पे जो आपने part 1 में ऑनलाइन कराया होगा परीक्षा प्रपत्र यानी कि एग्जामिनेशन फॉर्म में, तो आपको रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट दिया जाएगा, मतलब इसमें आपको रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट दिया गया होगा। तो फ्रेंड उसी का आपको फोटोकॉपी लेके जाना होगा और उसको एप्लीकेशन नंबर में लिखना है आपको रजिस्ट्रेशन एक्नॉलेजमेंट नंबर। उसके बाद ख पॉइंट में दिया गया पूर्ववर्ती छात्र छात्रा को अपने साथ छात्र पंजीयन की प्रति एवं परीक्षा प्रपत्र की प्रति लाना अनिवार्य है। ऐसे परीक्षार्थी अपने क्रमांक के स्थान पर पंजीयन संख्या अंकित करेंगे। जिन छात्रों को विश्वविद्यालय द्वारा पूर्व में क्रमांक आवंटित हुआ है, वैसे छात्र छात्राएं अपना क्रमांक पर परीक्षा में सम्मिलित होंगे। तो फ्रेंड्स, पूर्व की तरह यहाँ पर भी दिया गया है कि आपको अपने साथ जो आपका रजिस्ट्रेशन का फ़ोटोकॉपी यहाँ पे चाहिए होगा और एग्जामिनेशन फॉर्म का फ़ोटोकॉपी आपको चाहिए होगा। और यहाँ पे बोला गया कि परीक्षार्थी को अपने क्रमांक यानी कि रोल नंबर के स्थान पर आप अपना रजिस्ट्रेशन संख्या भी लिख सकते हैं। तो बस फ्रेंड्स, इस नोटिस में यही सब था। उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। For more update. Thanks for watching this video.